कांग्रेस पार्टी में निस्वार्थ भाव क्या होता है, अपने आप को समर्पित करने की भावना क्या होती है, क्या होता है विचारधारा के लिए हमेशा एक जैसे किसी भी परिस्थिति में खड़े रहना, और कांग्रेस की विचारधारा को किस तरीके से अंतर मन में बसाकर संगठन की सेवा क्या होती है वो करने वाले सब आप लोग हो। और मैं आप सबको फिर हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूं, साधुवाद करता हूं। कांग्रेस पार्टी का जो विचार है वो कभी नफरत अपने अंदर नहीं बसा सकता। वो महावीर के उस विचार को जिसमें त्याग की, तप की और बलिदान की बात कही है, वो sewa dal आत्मसात करता है। भारतीय जनता पार्टी के जो विचार है उसमें कट्टरता की, नफरत की और मेरे हित के लिए किसी का कुछ भी कर दें, इस भावना का एक तरह से प्रबलता है, ताकत है, या एक तरह से उसकी इस विचार को वो बल देते हैं और हम क्षमा करने में बल देते हैं। ये अंतर है उनमें और हमें। भारत की जो मूल विचारधारा है, भगवान राम की जो मूल विचारधारा है, जो पैगंबर भगवान कृष्ण, गुरु नानक देव जी, मैंने जैसा बोला महावीर, भगवान महावीर और गौतम बुद्ध, ऐसे कई महापुरुषों ने जो एक जैसी भावना इस देश में भारतवर्ष की प्राचीन सभ्यता और प्राचीन भावना की पूरे विश्व में जो पहचान है वो यही है कि हम प्रेम से, प्यार से, मोहब्बत से, त्याग से, बलिदान से, देने की भावना से इस देश की सेवा करें, मानवता की सेवा करें, मानवता की रक्षा करें। हिंदू धर्म में वसुधैव कुटुंब, पूरे विश्व को कुटुंब माना गया। यही तो कांग्रेस पार्टी भी प्यार, मोहब्बत और इंसानियत की बात करती है। पूरे प्राणियों में सद्भावना हो, मतलब केवल मनुष्यों में नहीं, जो जीव है उसमें भी सद्भावना हो, प्राणियों में सद्भावना हो, ये हिंदू धर्म की मूल भावना है। तो जो हिंदू धर्म की मूल भावना है, जो भारतवर्ष की मूल भावना है, जो सभी धर्मों की मूल भावना है, वही कांग्रेस पार्टी की भी भावना है।
मध्यप्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष श्री जीतू पटवारी ने आज सोमवार को प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में sewa dal और NSUI की बैठक ली।
जीतू ने सबसे पहले मध्य प्रदेश भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन के जिला अध्यक्षों से संवाद किया।
प्राचीन
सुबह 11 बजे शुरू हुई यह चर्चा 2 बजे तक चली। इसमें पीसीसी चीफ ने एनएसयूआई की आगामी गतिविधियों और लोकसभा चुनाव पर रणनीति बनाई।
प्रेम से, प्यार
इसके बाद जीतू ने sewa dal के प्रदेश पदाधिकारियों, जिला मुख्य संगठकों के साथ बैठक की। इसमें sewa dal की गतिविधियों और लोकसभा चुनाव पर बातचीत हुई। पटवारी ने कांग्रेस के दोनों विभागों से उनके पिछले कामों का भी हिसाब लिया। बता दें, पटवारी संगठन में कसावट के लिए लगातार 4 दिनों तक बैठक करेंगे। 24 दिसंबर से शुरू ये बैठकें 27 तक चलेंगी। पटवारी मंगलवार को प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में ही प्रदेश कांग्रेस के सभी जिला अध्यक्ष, जिला प्रभारी और प्रदेश पदाधिकारियों के साथ बैठक करेंगे।
प्राचीन सभ्यता
इस दौरान वे सभी से विधानसभा चुनाव में हुई गड़बड़ियां और कामकाज का हिसाब लेंगे।
पहचान है।
इसके साथ आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भी बातचीत होगी। सभी जिला अध्यक्ष, जिला प्रभारी और पदाधिकारियों के साथ अध्यक्ष बनने के बाद पटवारी की यह पहली बैठक है। इस लिहाज से इस बैठक को अति महत्वपूर्ण माना जा रहा है।